आज की इस वीडियो क्लास में बच्चों हम पढ़ेंगे वॉइड। वॉइड का मीन्स क्या होता है कि जब हम किसी सॉलिड में एटम्स को अरेंज करते हैं तो अरेंज के अरेंज करने में जो बीच में स्पेस रह जाता है, गैप रह जाता है, उस प्लेस को हम वॉइड कहते हैं। एग्जाम्पल, जब हमने फोर एटम को स्क्वायर क्लोज पैकिंग में रखा, जब हमने फोर एटम को स्क्वायर क्लोज पैकिंग में रखा तो आप देख सकते हैं हम इस स्पेस को कहते हैं tetrahedral वॉइड, ठीक है ना, सॉरी इस स्केल को, इस जगह को हम कहते हैं क्यूबिक होल। जब हमने इसको कहते हैं बच्चों क्या, क्यूबिक होल। जब हमने एटम्स को हेक्सागोनल पैकिंग में अरेंज किया तो ये जो तीन एटम से स्पेस बच रहा है, इस स्पेस को हम कहते हैं, इस स्पेस को हम कहते हैं ट्राइगोनल वॉइड। अब हम चलते हैं आगे वॉइड को देखते हैं। जब हमने हेक्सागोनल पैकिंग में एटम्स को अरेंज किया तो ये जो टी वाला प्लेस है इसको हम कहते हैं tetrahedral void, tetrahedral void. और जो ओ वाला प्लेस है जो सिक्स एटम से बना हुआ है इसको हम कहते हैं octahedral void. तो हमने चार वॉइड पढ़ी, पहली ट्राइगोनल वॉइड जो तीन एटम से बनी है, फिर हमने बची बनी tetrahedral void जो चार एटम से पड़ी, फिर हमने पढ़ी octahedral void जो सिक्स एटम से बनी है, और फिर हमने क्यूबिक होल। इस तरह हमने चार वॉइड पढ़ी है, ठीक है ना। तो अब हम चारों वॉइडों को देखते हैं। तो हमने देखा वॉइड है और पहली वॉइड का नाम बच्चों कौन सी है, फर्स्ट वॉइड को हम कहते हैं ट्राइगोनल वॉइड। ट्राइगोनल वॉइड की जो मिनिमम रेडियस है वो 0.155 होती है और ये है आपके पास ट्राइगोनल वॉइड। आप देख सकते हैं तीन एटम से बनी है। अगर हम यहाँ एक एटम बीच में स्पेस में रख दें तो वो तीन एटम से डायरेक्टली कांटेक्ट में होगा, इसलिए वॉइड को कहते हैं ट्राइगोनल वॉइड। सेकेंड वॉइड का नाम है tetrahedral void. इसकी मिनिमम रेडियस 0.225 होती है। तो आप देख सकते हैं तीन वाइट स्फीयर है और एक ग्रे स्फीयर, तो बीच में जो प्लेस बना हुआ है वो tetrahedral void है। tetrahedral void का अगर हम क्रॉस सेक्शन एरिया बनाते हैं तो आप देख सकते हैं ब्लैक वाला तो एटम है और इसके बगल में जो स्पेस दिख रहा है वो tetrahedral void है। तो वन एटम के लिए टू tetrahedral void होती है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है और एग्जामों में कई बार पूछा हुआ है, तो आपको बच्चों याद करना पड़ेगा कि वन एटम के लिए कितनी tetrahedral void, वन एटम के लिए हमेशा दो tetrahedral void होते हैं। अब आते हैं हम third void octahedral void. Octahedral void की जो रेडियस होती है वो 0.414 होती है। रेडियस का मतलब है आर और कैपिटल आर का रेशियो।
और ये दो ट्रायंगुलर वॉइड को मिलाने से सेकंड लेयर में बनती है। ऐसे ही tetrahedral वॉइड भी सेकंड लेयर में बनती है, जो मैंने लास्ट लेक्चर में आपको समझाया। ये हमारे पास एक tetrahedral वॉइड का क्रॉस सेक्शन एरिया है, तो आप देख सकते हैं ब्लैक वाले एटम हैं और बैकएंड, तो चार एटम हैं और चार वॉइड हैं, तो एक एटम के लिए एक octahedral वॉइड होगी। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, हर बच्चे को आनी ही चाहिए। अब octahedral वॉइड के लिए हमने क्या किया, ये सिक्स एटम से बनी है, तो ये जो स्पेस बचा है बीच में, जिसको मैंने येलो से मार्क कर दिया है हेक्सागोनल, इसको हम कहते हैं octahedral वॉइड। या octahedral वॉइड आप देख सकते हैं, मैं यहाँ बनाने, बनाने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि मेरी कुछ लिमिटेशंस हैं। ये एक ट्राइगोनल वॉइड हो गई, ठीक है। अब हमने क्या किया, एटम्स को ऐसे रखा, तो अभी अभी मैंने एक स्टेटमेंट दिया कि octahedral वॉइड दो ट्रायंगल से मिलके बनी होती है, तो इस हेक्सागोनल स्पेस को हम octahedral वॉइड कहते हैं। ओके, अब दूसरी इंपॉर्टेंट बात क्या है कि एफसीसी क्रिस्टल में octahedral और tetrahedral दोनों वॉइड हमेशा ही प्रेजेंट हो, ये दोनों ही वॉइड प्रेजेंट हो। अब नंबर ऑफ octahedral वॉइड किसके इक्वल होगी, स्फीयर के इक्वल होगी, मतलब वन एटम के लिए वन octahedral वॉइड। और दूसरी number of tetrahedral void sphere से या एटम से डबल होती है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है और सारे क्वेश्चन करने के लिए स्टूडेंट को ये लाइन याद ही होनी चाहिए कि वन एटम के लिए वन octahedral वॉइड और टू tetrahedral वॉइड होती है। अब आई last cubic hole. Cubic hole आप देख सकते हैं चार एटम से बना हुआ है। अगर हम यहाँ बीच में, अगर हम यहाँ बीच में एक स्फीयर रख दें तो वो स्फीयर इन चारों एटम से कनेक्टेड होगा, तो क्यूबिक होल की कोऑर्डिनेशन नंबर वन डी में चार हो जाएगी, ठीक है, या चार होती है सिंपल। अब हम चलेंगे आगे, हम देखते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात हम, oh no. हम देखते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात हमारे पास क्या है कि octahedral वॉइड जो है वो क्यूबिक के एज पर होगी और बॉडी सेंटर्स पे होगी, जबकि tetrahedral वॉइड जो बॉडी डायगोनल पर होती है और हर एक बॉडी डायगोनल पर दो tetrahedral वॉइड होते हैं। बच्चों हमने यहाँ तक सीखा क्या है, हमने यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट सीखा है वो मैं आपको बता देता हूँ। हमने सीखा है एन एटम के लिए, एन एटम के लिए एन octahedral वॉइड हो, ठीक है ना, और ये बहुत ही नॉलेज वाली बात है। दूसरी बात क्या सीखी, एन एटम के लिए टू एन tetrahedral वॉइड होंगी। अगर आपको ये दो लाइनें नहीं आती तो फिर आप वॉइड के क्वेश्चन नहीं कर सकते।
तो जनरली बॉइड के क्वेश्चन क्या क्या हैं? ट्राइगोनल बॉइड की coordination number three, tetrahedral void की कोऑर्डिनेशन नंबर फोर और octahedral की कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स होती। अब हम चलते हैं क्वेश्चन कैसे करते हैं। जब हम बॉइड के क्वेश्चन करते हैं तो बच्चों हमें एक लाइन याद रखनी चाहिए, बॉइड के क्वेश्चन में बॉइड पर ध्यान रखते हैं, हम किसी उल्टी सीधी चीज पर नहीं पढ़ेंगे। और कैसे इस लाइन को यूज करते हैं मैं आपको समझाता हूं। ओके, तो हम शुरू करते हैं बॉइड के क्वेश्चन करना शुरू। हमने देखा ये क्वेश्चन एनसीईआरटी का 18 नंबर का क्वेश्चन है कि ferric oxide crystallize in a hexagonal closed pack array of oxide ion, मतलब जो लैटिस स्ट्रक्चर है वो ऑक्साइड आयन में बनी हुई है। With two out of every three octahedral hole is occupied by ferric ion, और आयरन का जो फेरिक प्लस थ्री आयंस था उसने octahedral होल को कवर कर रखा है। तो सबसे पहला हम क्या करते हैं, यहाँ पर एटम्स को लिखते हैं, कौन-कौन से एटम उस क्रिस्टल्स में प्रेजेंट है। तो इस क्रिस्टल में दो एटम प्रेजेंट है, एक है Fe और दूसरा है ऑक्सीजन, ठीक है ना। ये आइडियल क्रिस्टल बन गया। अब हम क्या करेंगे, कोई कंडीशन हुई तो अप्लाइड करेंगे। हमें पता है आयरन octahedral वॉइड में है, आयरन कौन सी वॉइड में है, octahedral वॉइड में है। अब इसने तो एक ही octahedral वॉइड होती है तो ये आंसर हो जाएगा। लेकिन इसमें क्वेश्चन में उसने कहा है कि उसने two by third octahedral hole he cover किए हैं, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, टू बाई थ्री ऐड कर देंगे, ठीक है ना। तो हमने जब यहाँ पर टू बाई थ्री ऐड किया तो आप देख सकते हैं मैं इसको सेलेक्ट करके टू बाई थ्री में कन्वर्ट करता हूँ, ठीक है ना। तो हमने जब इसको टू बाई थ्री में कन्वर्ट किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पर टू बाई थ्री डाल दिया मैंने। तो बच्चों ये हो गया टू और ये हो गया थ्री। अब अगर इस वैल्यू को हम होल नंबर में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है ना, अगर इस वैल्यू को हम होल नंबर में कन्वर्ट करेंगे तो ये वैल्यू हो जाएगी एफ ई टू ओ थ्री। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, एफ ई टू ओ थ्री। तो मैं इसको सॉल्व करता हूँ। तो हमने लिया एफ ई और उसको होल नंबर में मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है ना। हमने यहाँ पर एक वैल्यू डाल दी इसको सेलेक्ट करने के बाद में, जिससे पावर लग जाए। ओके, तो देख सकते हैं आप ये हो गया एफ ई टू और ये हमने लगा दिया थ्री। ओके, ये फर्स्ट क्वेश्चन था जो हमने सॉल्व किया, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
तो हम स्टार्ट करते हैं नया क्वेश्चन और नए क्वेश्चन में वो क्या कहता है, एक सॉलिड ऑक्साइड आयन है जो सीसीपी स्ट्रक्चर में अरेंज करता है, ठीक है ना। मतलब ऑक्साइड ने सीसीपी स्ट्रक्चर बनाई है। तो जो फर्स्ट एलिमेंट हमारा इसमें है वो कौन है, ऑक्सीजन, ठीक है। अब वो क्या कहता है, वन, अब ए जो कैटायन है, ए कैटायन वो tetrahedral वॉइड में प्रेजेंट है। कौन सी वॉइड में बच्चों प्रेजेंट है, वो प्रेजेंट है tetrahedral वॉइड में, ठीक है। और tetrahedral वॉइड बच्चों कितनी होती है, tetrahedral वॉइड टू होती है एक एटम के लिए, जो मैंने मल्टीपल टाइम्स आपको बताया। तो एक ही नंबर कितनी हो जाएगी, टू। अब देखते हैं जो बी कैटायन है वो octahedral वॉइड में प्रेजेंट है। अब सब जानते हैं क्या कि octahedral वॉइड एक ही होती, तो ये इसका आइडियल फॉर्मूला हो जाएगा। लेकिन इसमें कंडीशन दी हुई है और कंडीशन ये दी हुई है कि उसने केवल वन थर्ड octahedral वॉइड ही कवर करी है और one sixth tetrahedral void cover करी। ओके, तो हम इसमें ये इसका आइडियल फॉर्मूला बन गया। अगर सिंपल क्वेश्चन होता तो यही आंसर हो जाता। अब हम इसमें कंडीशन अप्लाइड करेंगे। हमने यहाँ पर एक पुराना फॉर्मूला ले लिया है और देखते हैं इसमें एक एक करके हम कंडीशन डालें, ठीक है। सबसे पहले हमने ओ की कंडीशन डाली, ठीक है। ओ की कोई भी कंडीशन है नहीं, मतलब ओ तो सिंपल है, तो हमने ओ लिख दिया। अब हमने देखा ए टू, ए टू था लेकिन उसने वन सिक्स्थ वॉइड कवर करी है, तो हमने क्या किया, टू को सिक्स से डिवाइड कर दिया, तो ये टू बाई सिक्स हो गया। अब हम देखें क्या कि जो बी था, बी जो है वो वन ही था, लेकिन उसने वन थर्ड वॉइड ही कवर करी है। तो हमने क्या किया, यहाँ पर वन थर्ड वॉइड को इसको कॉपी करके डालता हूँ, ओके, बी की जगह, और फिर चेंज कर देंगे। तो हमने ए को तो देखो बच्चों बी में बदल दिया। अब बी ने कितनी वॉइड कवर करी है, बी ने वॉइड करी है वन ऑब्लिक थ्री, कितनी, वन ऑब्लिक थ्री, किसने कवर करी, बी ने। तो मैं ये ए यहां से हटा देता हूं, ये बी हो गया और ये हमारा हो गया वन बाई थ्री। अब हमने क्या किया, इसको होल नंबर में कन्वर्ट कर दिया। होल नंबर में कन्वर्ट करने के लिए हमने इसको थ्री से मल्टीप्लाई किया। थ्री से मल्टीप्लाई किया तो हमारा आंसर आ जाएगा बच्चों कौन सा, हमारा आंसर आ जाएगा ए बी ओ थ्री, ठीक है ना। I think किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। हम और क्वेश्चन करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये, तो हम देखते हैं एक नया क्वेश्चन, और नया क्वेश्चन ये है, ठीक है ना। A atom, A atom present in, present in A atom present in CCP और एचसीपी। हमें इससे कोई लेना देना नहीं कि ये कौन सी है, ठीक है ना। मैंने आपको शुरू में ही कहा था कि वॉइड के क्वेश्चन में सिर्फ वॉइड पर ध्यान देते। And B atom present in, B atom present in tetrahedral void, calculate formula, उसका फॉर्मूला कैलकुलेट करो। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले उन एटम्स को रखेंगे, सबसे पहले हम उन एटम्स को रखेंगे। तो हम देख सकते हैं हमारे पास दो एटम है, और कौन-कौन से हैं, वो एटम है ए और बी। दूसरे स्टेप में हम क्या देखेंगे कि कौन सा एटम वॉइड में प्रेजेंट। तो हमने दूसरे स्टेप में देख लिया हमारा बी एटम वॉइड में प्रेजेंट है, बी एटम वॉइड में प्रेजेंट। अब हमने देखा कौन सी वॉइड में प्रेजेंट है, ये प्रेजेंट था tetrahedral void में, और मैंने मल्टीपल टाइम्स आपको बताया है कि tetrahedral void 2 होती, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए बी टू। अगर वो आपसे पूछता है कि कितने परसेंट और tetrahedral void इसने कवर की, तो इसने पूरे 100% tetrahedral void कवर कर। अब इसका सेकेंड पार्ट, सेकेंड पार्ट क्या कहता है, if B cover, B cover only half tetrahedral void, half tetrahedral void, calculate formula. क्योंकि अब उसने कंडीशन डाल दी है, तो यहाँ पर जो बी था, बी ने केवल हाफ ही कवर करी, हाफ कवर करी, तो इसका मतलब क्या हुआ कि हम इसको यहाँ लिखते तो हमने इसमें से ओ को तो हटा दिया क्योंकि ओ का हमारा कोई काम ही नहीं था। हमने इसमें से ए को भी हटा दिया क्योंकि हमारा ए का भी कोई काम नहीं था। अब बी क्योंकि कंडीशन है और बी पहले से ही दो में प्रेजेंट था, लेकिन बाद में उसने हाफ और कवर करी तो हमने हाफ से इसको डिवाइड कर दिया। जब हमने टू को हाफ से हाफ से डिवाइड किया तो इसका आंसर बच्चों क्या आ जाएगा? इसका आंसर सबको पता है ए बी आ जाएगा। इसका आंसर कितना आ जाएगा? ए बी। अब वो पूछेगा कितने परसेंट वॉइड उसने कवर किए, तो उसने कवर की 50% tetrahedral वॉइड। ठीक है, हम यहीं पे एक क्वेश्चन और कर लेते हैं जिससे हमें बाद में कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो। और ये सबसे बेस्ट अप्रोच है, ठीक है ना, आप कहीं भी पढ़ लें, इससे अच्छे अप्रोच आपको नहीं मिलेगी। A atom present in CCP और HCP, B atom present in, हमने सिर्फ इसमें से ये वाला पार्ट बदल दिया, octahedral, octahedral void, ठीक है ना, octahedral वॉइड में प्रेजेंट है तो फॉर्मूला क्या होगा, ठीक है ना, हमने यहां लिखा आंसर, दो एटम इसमें प्रेजेंट है और वो दो एटम कौन से हैं, ए और बी। अब हमने इसमें मार्क किया कौन सा एटम वॉइड में प्रेजेंट है, हमने मार्क किया तो हमें पता लगा बी एटम octahedral वॉइड में प्रेजेंट। मल्टीपल टाइम्स में आपको ये लाइन बता चुका हूं कि वन एटम के लिए, वन एटम के लिए एक octahedral वॉइड होती है, इसलिए इसका आंसर ए बी हो जाएगा। ये एनसीईआरटी की सॉल्व्ड प्रॉब्लम भी है। ओके, तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, उसको हम सॉल्व करने की, आप सॉल्व करने की कोशिश करें। फिर भी मैं आपको हिंट बता देता हूं। मिनरल है जिसका फॉर्मूला ए बी टू है, जिसका फॉर्मूला क्या है, A B two, cube close packet, package lattice में प्रेजेंट है, ए एटम लैटिस पॉइंट पर प्रेजेंट है, मतलब ए ने लैटिस बना रखा है, ठीक है, और बी ने, बी यहां पर उसने दिया है tetrahedral साइट में प्रेजेंट, तो कितनी कवर करी, अभी अभी अब ऊपर करके आए कि 100% कवर की। और बच्चों ये फॉर्मूला, ठीक है ना, आप कोऑर्डिनेशन नंबर का अगर आपने वीडियो देखा है तो मैंने वहां बताया था कि सेकंड ग्रुप के हैलाइड की स्ट्रक्चर ऐसी होती है और ये फ्लोराइट स्ट्रक्चर है, ये फ्लोराइट स्ट्रक्चर है और फ्लोराइट स्ट्रक्चर में एनायन tetrahedral वॉइड में प्रेजेंट होता है। इसके कोऑर्डिनेट, कैल्शियम की कोऑर्डिनेशन नंबर 8 और फ्लोरीन की कोऑर्डिनेशन नंबर 4 होती है। ये सेवरल टाइम्स जेई और नीट के एग्जामों में आ चुका है।
हम यहाँ पर एक क्वेश्चन और देख लेते हैं और वो क्वेश्चन क्या है। तो हमने ये क्वेश्चन को जब यहाँ पर देखा तो हमें देखते हैं क्या पता लगा कि ए एटम कॉर्नर और एज पे प्रेजेंट है, कॉर्नर और एज पे प्रेजेंट है, जबकि बी एटम बॉडी सेंटर्स पे और फेस सेंटर पे प्रेजेंट है, ठीक है ना, ईच फेस। तो कैलकुलेट फॉर्मूला, इसका फॉर्मूला कैलकुलेट करो। तो हमने ये लैटिस पॉइंट वाले वीडियो में डिस्कस किया था। क्या डिस्कस किया था कि जो कॉर्नर पे एटम होता है वो eight into one by eight equal one हो जाएगा, और जो एज सेंटर पे होता है वो twelve into one by four three हो जाएगा। तो टोटल ए फोर हो जाएगा। टोटल ए कितने हो जाएंगे, फोर हो जाएंगे। तो मैं इसको हाईलाइट कर देता हूं। अब हम चलते हैं बी को कैलकुलेट करने। बी बॉडी के सेंटर पे है, जो बॉडी के सेंटर पे होता है वो वन होता है, और फेस सेंटर होता है सिक्स इंटू हाफ थ्री, तो वन और थ्री मिलकर हो जाएंगे फोर, तो बी भी चार हो गए, ठीक है, दोनों चार हो गए। तो हमने इसको ऐसे लिख दिया। अब जब हम इसको फोर वन, ठीक है ना, होल नंबर में कन्वर्ट करेंगे या सिंपल नंबर में कैलकुलेट करेंगे तो या तो इसका आंसर यही हो जाएगा और नहीं तो बच्चों इसका आंसर क्या हो जाएगा, और सिंपल ए भी हो जाएगा, ठीक है। हम चलते हैं वॉइड के लास्ट टॉपिक की तरफ और उसके बाद हमारा वॉइड खत्म हो जाएगा। ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है और हमें ये प्रूव करना है कि आर और कैपिटल आर का रेशियो फोर वन फोर होता है। यहां पर आर कैटायन की रेडियस है और कैपिटल आर एनायन की रेडियस है। हमने octahedral वॉइड और स्क्वायर प्लेनर में ये ट्रांसवर्स सेक्शन लिया तो हमें ये मिला, ये कैटायन रखा है और ये चार एनायन रखे हुए। ये एक राइट ट्रायंगल है और राइट ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगाई तो B C square, A B square और ए सी स्क्वायर आ गया। जो बी सी स्क्वायर है तो इसमें दो रेडियस आ रही हैं, एक इस एटम की एक इस एटम की, तो ये हो जाएगा टू आर स्क्वायर. यहाँ बी और ए के बीच के डिस्टेंस है आर इस एनायन की और स्मॉल are उस कैटायन की, तो आर प्लस आर का स्क्वायर। ऐसे ही सी और ए का डिस्टेंस भी हो जाएगा आर आर प्लस स्क्वायर, ठीक है ना। हमने इसको कॉमन लिया तो ये टू आ गया और ये टू आर स्क्वायर आ गया। हम इस टू को यहां से यहां ले गए, ठीक है ना, टू को नीचे ले गए, ट्रांसफर कर दिया, और टू से जब हमने इस ब्रैकेट को खोला तो ये फोर हो जाएगा। टू से फोर को डिवाइड किया तो टू रह गया और आर का स्क्वायर आ जाएगा, और ये आपको देखिए, ठीक है ना।
अब हमने जब ये टू यहाँ से हटाया तो हमने जब किसी का स्क्वायर रूट पावर हटाते हैं तो यहाँ पर स्क्वायर रूट लगा देते हैं, तो टू के ऊपर तो हमने स्क्वायर रूट लगा दिया और आर को सिंपल कर, सिंप्लीफाई कर, ठीक है ना। तो ये हो गया root two R equal to R plus R. अब हम इस आर को नीचे ले गए तो ये हो जाएगा रूट टू और आर प्लस आर. हमने सिंप्लीफाई करने के लिए इस आर से दोनों वैल्यूज को डिवाइड कर दिया, तो ये वैल्यू आ गई R plus R oblique R और ये आ गई small R divided by R. R से आर को डिवाइड किया तो वन आ गया और ये आर प्लस आर आ। हम इस वन को इधर ले गए, माइनस हो गया तो ये वैल्यू हो गई R divided by capital R equal to root two minus one, ठीक है ना। रूट टू की वैल्यू one point four one four होती, हमने इसमें से इस वन को माइनस कर दिया तो R divided by capital R का रेशियो आप देख सकते हैं पॉइंट फोर वन फोर आर, ठीक है ना। तो स्क्वायर प्लेनर में कोऑर्डिनेशन नंबर फोर और octahedral वॉइड का एक दूसरा मेथड भी है जो मैं आपको दिखा देता हूं। बिल्कुल पहले की तरह यहां से यहां तक की डिस्टेंस कैटायन और एनायन की है और ये एनायन की है, तो ये ratio sine theta R minus R plus R minus के बराबर और साइन थीटा की वैल्यू 45 है। फॉर साइन थीटा 45 वन रूट टू होता है, तो हमने साइन थीटा की वैल्यू यहां पर पुट कर दी, ठीक है ना। और ये है, जब हमने इसको रिवर्स किया तो ये रूट टू हो गया और ये वन प्लस प्लस ऊपर चला गया और ये माइनस नीचे। रूट टू में से वन की वैल्यू को हमने जब सब्ट्रैक्ट किया तो पॉइंट फोर वन फोर आ गया, ठीक है ना। ये मेथड मैथ्स वालों के लिए ज़्यादा बेटर है, नीट वालों के लिए भी बेटर है। तो इस दो तरीके से हम आर बाई कैपिटल आर का रेशियो निकाल सकते हैं और octahedral वॉइड के लिए मिनिमम पॉइंट फोर वन फोर होगा रेशियो और मैक्सिमम पॉइंट सेवन थ्री टू तक होगा। मैं आईआईटी और नीट वाले कॉम्पिटिटिव वाले सेक्शन में एंड में tetrahedral वॉइड, tetrahedral वॉइड और ट्राइगोनल वॉइड की भी रेडियस आपको निकाल कर बताऊंगा, आप चाहें तो तब तक सॉल्व कर सकते हैं। और नेक्स्ट टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे डिफेक्ट इन क्रिस्टल।